Medical World For U India में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपके अधिकारों के बारे में। हाँ जी, हम लोग पेशेंट्स के राइट्स के बारे में बात करेंगे जो कि भारत सरकार उनको देती है अगर वो किसी भी hospital या क्लिनिक के अंदर अपना इलाज कराने के लिए जाएं। ना सिर्फ मैं आपको उनके राइट्स के बारे में बताऊंगा, मैं उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में बताऊंगा जो कि पेशेंट्स की होती है एक क्लिनिकल एस्टैब्लिशमेंट की तरफ। तो इस डिटेल को जानने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहिए। जैसा कि आप सबको पता है कि clinical establishment act लागू हो चुका है और अभी तक सिर्फ 11 स्टेट्स और 6 यूनियन टेरिटरीज ने इसको लागू कर दिया है, यानी कि ये एक तरह से वहां पर एक लॉ बन गया है। सो, इसी को मद्देनजर रखते हुए ministry of health and family welfare द्वारा national council जो कि clinical establishment act की है उनके बीच में डिस्कशन हुआ और कुछ इस तरह के राइट्स बनाए गए जो कि पेशेंट्स को दिए जाते हैं national council of clinical establishment के द्वारा, और उनके द्वारा ये अप्रूव हो चुके हैं। उसके साथ साथ नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने भी कुछ अपनी सजेशन दी थी और इन सजेशंस को भी national council ने मान लिया है। तो ये आपके अब अधिकार क्षेत्र के अंदर आते हैं। पेशेंट्स के क्या-क्या राइट्स होते हैं ये आपको मैं इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। बहुत ही लंबे समय से ministry of health and family welfare के अंदर बहुत सारे कंप्लेंट्स आ रहे थे जो इस बात को लेकर के थे कि hospitals, specially corporate hospital, force करते हैं पेशेंट्स को मेडिसिन खरीदने के लिए उन्हीं के Pharmacy से, और वो फोर्स ये भी करते हैं कि उन्हीं के, अ, लेबोरेटरी से वो इन्वेस्टिगेशंस कराएं। तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने इस चीज़ के बारे में सजेशन दिया, तो वो सजेशन मान लिया गया है national council द्वारा। अब hospital फोर्स नहीं कर पाएंगे मरीजों को कि उनकी ही Pharmacy से दवाइयां लिए जाएं। मरीज अपनी किसी भी Pharmacy से दवाई ले सकता है जो कि उसको कम कॉस्ट में मिले। सेम चीजें लागू हो गई हैं इन्वेस्टिगेशंस के लिए भी। A patient can go to other place also to get this, these investigations. Hospital force नहीं कर पाएंगे उस मरीज को कि अपनी ही जगह से वो इन्वेस्टिगेशन को कराएं। सबसे पहले हम नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के द्वारा प्रस्तावित जो भी राइट्स हैं जिसको national council ने मान लिया है, सिर्फ उसी के बारे में बात करेंगे। उसके बाद फिर हम लोग सारे के सारे राइट्स के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला राइट मैंने आपको बता ही दिया है कि अब hospital फोर्स नहीं कर पाएंगे आपके Pharmacy के लिए और टेस्ट कराने के लिए। दूसरा राइट है, पेशेंट को राइट है कि उसको वो पूरी केयर मिले जिसके लिए उसने एक क्लिनिकल एस्टैब्लिशमेंट को पे किया है। तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट राइट है कि उनको, अ, प्रोटेक्शन का राइट है, उनको कंपनसेशन का भी राइट है। अगर वो किसी भी तरीके के क्लिनिकल ट्रायल्स जो कि ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अनुसार या फिर गवर्नमेंट गाइडलाइंस के अनुसार किए जाते हैं, पेशेंट्स को पूरी तरह से कंपनसेट किया जाना चाहिए। उसके अलावा अगर किसी भी तरीके की बायोमेडिकल या हेल्थ रिसर्च के अंदर जो कि आईसीएमआर के गाइडलाइंस के द्वारा की जाती है या फिर किसी government of India regulatory authority के द्वारा की जाती है, तो पेशेंट को पूरा राइट है कंपनसेशन का और प्रोटेक्शन का। अगर पेशेंट के कोई भी कंप्लेंट्स होते हैं तो एक ग्रीवियन रिड्रेसल सिस्टम बनाया जाना मैंडेटरी है क्लिनिकल एस्टैब्लिशमेंट या hospital के द्वारा, जिसके अंदर एक टाइम बाउंड मैनर के अंदर पेशेंट्स के जितने भी ग्रीवियंसेस हैं उसको क्लियर किया जाए। साथ साथ hospital के द्वारा एक ग्रीवियंस ऑफिसर बनाया जाना मैंडेटरी है, जिसका नाम और नंबर किसी भी कॉन्स्पिशियस प्लेस में, यानी जिसको मरीज आते जाते देख सके, वहां पर लिखा होना चाहिए। यदि उनका रिड्रेसल नहीं हो पाया है तो उस ग्रीवियंस ऑफिसर्स की डिटेल्स के साथ साथ डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी की भी डिटेल्स होनी चाहिए, जिसके अंदर पेशेंट आगे चल करके कंप्लेन कर सकता है अगर उसका ग्रीवियंस रिड्रेसल नहीं हो पाया है। देखिए, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है पेशेंट के रेफरल को लेकर के। अगर पेशेंट को रेफर किया जाता है तो जिस hospital ने रेफर किया है तो उसको ही ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी प्रोवाइड करानी पड़ेगी at a reasonable rate to the patient कि वो दूसरे hospital जा सके। सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन आता है लेफ्ट अगेंस्ट मेडिकल एडवाइस, जिसको हम लोग लामा बोलते हैं। उस केस के अंदर भी hospital को जिस जहां से रेफर हो रहे हैं पेशेंट, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनको ट्रांसपोर्ट दिया जाए जो कि रेफरिंग hospital में वो पहुंच सके। तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है जब इमरजेंसी होती है। इमरजेंसी केसेस के अंदर पेशेंट को रिफ्यूज नहीं कर सकते वो रेफर करने से। पेशेंट को उन लोगों को देना पड़ेगा ट्रांसपोर्ट। जहां तक है वो बहुत रीजनेबल होना चाहिए। अगर पेशेंट्स के पास पैसे भी नहीं है तब भी उन लोगों को डिनाई नहीं करा जा सकता कि उसको वो रेफर कर सके। तो ये एक राइट है आपका अगर आपको इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर रेफर किया जा रहा है दूसरी जगह पर। रेफरिंग hospital पेशेंट को एक ट्रेंड स्टाफ प्रोवाइड करेगा जो कि पेशेंट की मॉनिटरिंग करे और पेशेंट को कंसल्ट करते हुए ट्रांसपोर्ट करे जब तक कि वो रेफरी hospital के अंदर ना पहुंच जाए। सो ये कुछ राइट्स है जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने national council के सामने रखे, ministry of health health and family welfare के सामने रखे, ये मान लिए गए हैं, तो ये अब आपके राइट्स बन गए हैं। उसके अलावा मैं और राइट्स के बारे में बात करूंगा जो कि national council ने ऑलरेडी डॉक्यूमेंट किए हुए हैं 21 अगस्त 2021 से। पेशेंट को पूरा राइट है अपने बीमारी की सारी ज़रूरी जानकारियां लेने का। उसको राइट है कि किस तरीके की इन्वेस्टिगेशंस होंगी, किस तरीके के कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं और किस तरीके के एक्सपेक्टेड रिजल्ट हैं ट्रीटमेंट के बाद। उसको पूरा यह भी जानने का हक है कि उस इलाज के अंदर क्या एस्टिमेटेड कॉस्ट आएगी। मरीज को पूरा हक है रेट्स जानने का और क्या-क्या फैसिलिटीज वो hospital या क्लिनिक प्रोवाइड कर रहा है वो जानने का। तो इसके लिए national council ने ऑलरेडी रूल बनाया हुआ है कि हॉस्पिटल्स को एक कॉन्स्पिशियस प्लेस के अंदर अपने द्वारा दी गई सर्विसेज के बारे में और उनके रेट्स के बारे में एक पूरा डिस्प्ले बनाना पड़ेगा। वो ना सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में होना चाहिए, वो वहां की लोकल लैंग्वेज के अंदर भी होना चाहिए। पेशेंट्स के पास पूरा राइट है एक्सेस करने का उनके केस रिकॉर्ड्स को, उनकी इन्वेस्टिगेशंस को और जितने भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो उनके केस से रिलेटेड हैं वो एक्सेस करने का और वो लेने का।
पेशेंट का बिल पूरा डिटेल्ड होना चाहिए और प्रॉपरली आइटमाइज्ड होना चाहिए, मतलब किस किस चीज़ के क्या क्या रेट्स हैं वो प्रॉपरली मेंशन किए हो जाने चाहिए उस पर्टिकुलर बिल के अंदर। किसी भी ट्रीटमेंट या सर्जरी करने से पहले इन्फॉर्म्ड कंसेंट लेना मैंडेटरी है। वो प्रॉपर पेशेंट की लैंग्वेज में बताया जाना भी जरूरी है और पेशेंट को पूरी तरह से समझ आ जाना चाहिए कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स और कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। सारा का सारा डिटेल्ड उस इन्फॉर्म्ड कंसेंट के अंदर होना चाहिए। मैंने इन्फॉर्म्ड कंसेंट को लेकर के कुछ और भी वीडियोस बनाए, you can see those link into the description box. Patient को पूरा राइट है सेकंड ओपिनियन लेने का और ट्रीटिंग hospital इस चीज के लिए डिनाई नहीं कर सकता। उनको सारे डॉक्यूमेंट्स भी प्रोवाइड करने पड़ेंगे अगर पेशेंट कहीं सेकंड ओपिनियन लेने जाना चाहता है तो। पेशेंट की कॉन्फिडेंशियलिटी, डिग्निटी हमेशा मेंटेन रहनी चाहिए और ये hospital की ड्यूटी है और पेशेंट का राइट है। यदि किसी फीमेल पेशेंट का इन्वेस्टिगेशन होता है और वो कोई मेल हेल्थ केयर प्रोवाइडर कर रहा है तो उस केस के अंदर, उस पर्टिकुलर प्लेस के अंदर फीमेल अटेंडेंट होने का भी मैंडेटरी है और ये पेशेंट का राइट है, फीमेल पेशेंट का राइट है। अगर कोई मरीज hiv इन्फेक्शन से पीड़ित है तो उसको भी डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता कोई भी hospital या क्लिनिक ट्रीटमेंट के लिए, ये भी पेशेंट का राइट है। पेशेंट कोई भी अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट चूज कर सकता है यदि वो चाहे तो। एक बहुत बड़ी चीज़ देखी जाती है कि पेशेंट्स की या उनके रिलेटिव्स की dead body रिलीज नहीं की जाती हॉस्पिटल्स के द्वारा। सो, किसी भी कंडीशन के अंदर, I am repeating it, किसी भी कंडीशन के अंदर hospital या क्लिनिकल एस्टैब्लिशमेंट डिनाई नहीं कर सकता dead body रिलीज करने के लिए। सो, उनको dead body रिलीज करना मैंडेटरी है और ये पेशेंट और उनके रिलेटिव्स का राइट है टू गेट दोज बॉडीज। यदि hospital पेशेंट्स के रिकॉर्ड को डिजिटाइज करता है तब भी पेशेंट से उनको इन्फॉर्म कंसेंट लेना पड़ेगा। जी हाँ, पेशेंट का राइट है, अगर वो ना चाहें तो उस डेटा को वो डिजिटाइज नहीं कर सकते। तो इसके लिए भी hospital को मैंडेटरी है कि वो पेशेंट से प्रॉपरली इन्फॉर्म कंसेंट लें। मैंने आपको सारे राइट्स बताए जो पेशेंट्स को दिए गए हैं clinical establishment act के अंदर, जो कि अप्रूव कर दिए गए हैं national council of clinical establishment act के द्वारा। अब मैं कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बताता हूं जो मरीज की है टुवर्ड्स द डॉक्टर. मरीज को चाहिए कि वो अपने हेल्थ रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन डॉक्टर्स को दे दें, कुछ ना छुपाएं। मरीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो हर हमेशा डॉक्टर्स की कही बातों को कोऑपरेटिव तरीके से सुने और कोऑपरेशन दिखाएं during their treatment, during their examination also. वो डॉक्टर्स की सारी इंस्ट्रक्शंस का प्रॉपरली फॉलो करें। पेशेंट्स के द्वारा जितनी भी फी, जो भी टाइमलाइन डिसाइड गई की गई है, उसके अकॉर्डिंगली पेशेंट को पे करनी चाहिए डॉक्टर्स को या हॉस्पिटल्स को। जी हाँ, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि पेशेंट्स के ट्रीटमेंट्स के रेट्स और उनके ट्रीटमेंट के डिटेल्स वो ऑलरेडी hospital को डिस्प्ले करने पड़ेंगे किसी भी कॉन्स्पिशियस प्लेस पे। पेशेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि डॉक्टर की डिग्निटी का भी अनुशासन तरीके से पालन करें और कहीं भी ऐसा कोई कार्य ना करें जिसकी वजह से hospital या hospital के किसी स्टाफ की या किसी डॉक्टर की डिग्निटी के ऊपर बाधा आ सकती है। किसी भी तरीके का वायलेंस पेशेंट नहीं कर सकता hospital के अंदर या hospital स्टाफ से या कहीं भी किसी भी एरिया के अंदर जो कि क्लिनिकल एस्टैब्लिशमेंट एरिया के अंदर आता है।
तो जी हाँ, ये सारे के सारे राइट्स हैं और रिस्पॉन्सिबिलिटी है मरीज़ की। ये ऑलरेडी clinical establishment act द्वारा और उनके काउंसिल के द्वारा मान्यता प्राप्त हैं, ऑलरेडी ये अप्रूव कर दी गई हैं। हालांकि बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं जहां पर clinical establishment act अभी लागू नहीं हुआ है। अभी तक सिर्फ 11 स्टेट्स और 6 यूनियन टेरिटरीज के अंदर ये लागू है। Medical World For U India से बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम इस तरीके के वीडियोस और भी लाते रहेंगे। अगर आपको आने वाले वीडियोस की इंफॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने रिलेटिव्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी हेल्थ लॉस की नॉलेज मिल सके। किसी भी तरीके का सवाल आपके मन में यदि आता है तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। Till then, good bye and thank you so much for watching Medical World For U India. Thank you.